दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि बच्चों के वैक्सीन के लिए आपके कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी और आपको किन चीजों का ध्यान रखना है। यह है सरकारी वेबसाइट Cowin dot G O V dot in और यह है नया अपडेट आपके सामने। रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है बच्चों के वैक्सीन के लिए और दोस्तों वैक्सीन लगना स्टार्ट हो जाएगी तीन तारीख से, तीन जनवरी से। रजिस्ट्रेशन के लिए जो उम्र चाहिए बच्चों की है पंद्रह से अट्ठारह साल। इस वेबसाइट पर जब आप नीचे जाएंगे तो आपको मिलेगा यह है वैक्सीनेशन फॉर चिल्ड्रन। आप बुक करा सकते हैं स्लॉट, ऑनलाइन अपॉइंटमेंट ले सकते हैं वैक्सीन लगवाने के लिए। जब हम और नीचे चलेंगे इस वेबसाइट पर तो आपको मिलेगा दोस्तों vaccine available for age group 15 to 18 years और यही है नया फीचर, यही है न्यू और यही है दोस्तों अलर्ट। इसे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कई जानकारी मिलेगी। यहां लिखा है children of age group 15 to 18 year can now register on Cowin portal using Aadhaar card, PAN card, unique disability ID, ration card with photo and school ID card. Only Covaxin is approved for the group currently. अभी तक कोवैक्सीन को ही अप्रूवल मिला है बच्चों को वैक्सीन के लिए। और जो आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए, मैंने कोशिश की है आपको अलग तरीके से समझाने की, यहां से तो आप देख ही सकते हैं। दोस्तों जो सरकार ने डॉक्यूमेंट्स माने हैं वो है Aadhaar card, PAN card, unique disability ID card मतलब विकलांगता प्रमाण पत्र, फोटो वाला राशन कार्ड और स्कूल आईडी कार्ड। दोस्तों मेरी आपसे सलाह है कि इन सभी डॉक्यूमेंट्स के अंदर आप आधार कार्ड को प्रेफरेंस दें, क्योंकि आपकी कई चीजों से आधार कार्ड जुड़ा है तो आप आधार कार्ड ही रखें, क्योंकि आधार कार्ड एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसमें बदलाव ना के बराबर होता है और कई चीजों में बदलाव नहीं होता। ये आपकी यूनिक आइडेंटिटी है, ये आपकी पहचान है, तो आप वैक्सीन को जहां तक हो सके आधार से ही जोड़ने की कोशिश कीजिएगा। दोस्तों डॉक्यूमेंट्स के अलावा और भी कई बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। पहली कि जो भी आप डॉक्यूमेंट्स लेके जाएं उसकी फोटोकॉपी साथ होनी चाहिए और साथ में उस डॉक्यूमेंट पर अपना मोबाइल नंबर जरूर लिखें। याद रखें दोस्तों, ये मोबाइल नंबर आपका परमानेंट होना चाहिए। दूसरी बात, आपको वैक्सीन भूखे पेट नहीं लगवाना है, आप कुछ खा कर ही जाएं। तीसरी बात, वैक्सीन के बाद कुछ देर इंतजार जरूर करें। हो सकता है कुछ कॉम्प्लिकेशन हो, हालांकि चांसेस बहुत कम है। तो अगर आपको कुछ भी अनईजी या अनकंफर्टेबल लगता है, आप वैक्सीन केंद्र पर वेट करें और तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें, उसकी नजर में चीज जरूर लाएं। चौथी बहुत इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, वैक्सीन लगने के बाद जो आपने नंबर दिया है उस पर एसएमएस जरूर प्राप्त करें या फिर आप वेट करें जब तक एसएमएस नहीं आए। हो सकता है एसएमएस आने में टाइम लगे, लेकिन दोस्तों एसएमएस आना इस बात की पुष्टि करता है कि आपके वैक्सीन की रिकॉर्ड में एंट्री हो चुकी है।
पांचवी बात, वैक्सीन सर्टिफिकेट हाथों हाथ आप अपने मोबाइल से डाउनलोड करना ना भूलें। कैसे करें तो ये दो लिंक आपके सामने है, इसमें एक लिंक व्हाट्सएप का भी है। छठी बात, वैक्सीन सर्टिफिकेट चेक करें और उसमें जो जानकारी दी हुई है आपके नाम से संबंधित, आपकी जानकारी संबंधित, उसको चेक करें और अगर है कोई गलती तो आप उसे तुरंत सुधार करें। और ये है लिंक दोस्तों आपके सामने जिसको यूज कर आप सुधार कर सकते हैं। ये सभी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। दोस्तों जानकारी आपको बराबर मिलती रहेगी और भी कोई अपडेट आएगा तो आपको मैं जरूर अवगत कराता रहूंगा। आप मेरे साथ जुड़े रहिए, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जैसे कोई नई जानकारी आए मैं वीडियो अपलोड करूं और आपके पास इंफॉर्मेशन पहुंच सके। दोस्तों अगर जानकारी पसंद आई है तो आप जरूर शेयर, मास्क जरूर लगाएं, सुरक्षित रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।